हाय दोस्तों, T For channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे कि आप अपने फेसबुक अकाउंट को डिलीट कैसे कर सकते हैं 2023 में, वो भी बिल्कुल आसान तरीके के साथ। तो सबसे पहले दोस्तों बता देना चाहता हूं कि फेसबुक अपने एप्लीकेशन को टाइम टू टाइम अपडेट करते रहता है, जिसकी वजह से फेसबुक अकाउंट डिलीट करने का जो प्रोसेस रहता है वो डिफरेंट हो जाता है, अलग हो जाता है। तो उसको कैसे डिलीट करना है आज की वीडियो में सीखेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट काम करना है, क्योंकि आप पहले से फेसबुक एप्लीकेशन डाउनलोड किए हुए रहते हैं और उसी से डिलीट करना शुरू कर देते हैं, तो वो प्रोसेस बिल्कुल अलग हो जाता है और आपका अकाउंट डिलीट नहीं हो पाता है, फिर आप परेशान होते हैं। तो उसके पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपना प्ले स्टोर एप्लीकेशन ओपन करना है। प्ले स्टोर एप्लीकेशन ओपन करने के बाद यहाँ पे सर्च बार है, यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे सर्च करना है फेसबुक। फेसबुक लिखने के बाद ये फेसबुक आ जाएगा। यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन है, इसमें क्लिक कर लेना है। जैसे अपडेट में क्लिक करेंगे ये आपका अपडेट हो जाएगा। तो यहाँ पर थोड़ा वेट कर लेते हैं। तो ये देखिए मेरा फेसबुक एप्लीकेशन अपडेट हो गया है। अब ये इंस्टॉल हो जाएगा। यहाँ पे इंस्टॉल होने के बाद यहाँ पे ओपन का ऑप्शन आएगा, इसमें आपको क्लिक कर लेना है। तो हमारा फेसबुक बिल्कुल ही अपडेट हो चुका है, बिल्कुल नया सा। अब ये इस एप्लीकेशन को ओपन करके अकाउंट डिलीट करने का प्रोसेस हम समझते हैं। तो जैसे आपका फेसबुक एप्लीकेशन आप ओपन कर लीजिएगा, उसके बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बेल का आइकन है, उसके बाजू में थ्री लाइन है, इसमें आपको क्लिक कर लेना है। जैसे दोस्तों आप थ्री लाइन में क्लिक करते हैं, अब आपको ध्यान देना है कि ये जो आपका प्रोफाइल नेम आपको दिखाई दे रहा होगा, इसी अकाउंट को आपको डिलीट करना है। तो यहाँ पे ये चेक कर लीजिएगा, ओके। तो चलिए ये अकाउंट हमारा डिलीट करना है, तो इसके लिए क्या करना है, ये जो सेटिंग्स का ऑप्शन है यहाँ पे, इसमें आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आपने सेटिंग्स के ऑप्शन में क्लिक किया, अब आपके सामने इस तरीके का पेज आता है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे लिखा हुआ है फर्स्ट में ही पर्सनल एंड अकाउंट इंफॉर्मेशन, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आपने क्लिक किया, अब आपके सामने इस तरीके का पेज आता है। अब आपको जाना है नीचे, सबसे लास्ट में लिखा हुआ है अकाउंट ऑनरशिप एंड कंट्रोल, तो इसमें आपको क्लिक कर लेना है। अब आपके सामने यहाँ पे अकाउंट ऑनरशिप का पेज खुल जाएगा। अब यहाँ पे दो नंबर पे आपको है, सेकंड नंबर पे डीएक्टिवेशन एंड डिलीशन, तो इसमें आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिए जाते हैं, एक आपको अकाउंट डीएक्टिवेट करने का और दूसरा डिलीट करने का। तो डिलीट ये परमानेंटली आपका अकाउंट हो जाएगा, तो इसमें दूसरा वाला ऑप्शन आपको चूज़ करना है। उसके बाद नीचे है कंटिन्यू टू अकाउंट डिलीशन, तो यहाँ पे नीचे वाला ऑप्शन यहाँ पे क्लिक करना है। ये सेलेक्ट नहीं करना, बल्कि यहाँ पे कंटिन्यू टू अकाउंट डिलीशन का जो ऑप्शन है इसमें आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे ये प्रोसेस आगे बढ़ जाएगा। अब यहाँ पे आपका अकाउंट परमानेंटली डिलीट करने का प्रोसेस यहाँ पे आ गया है। अगर आपका फ़ोटो वगैरह पहले से जो फेसबुक पे है, अगर आपको उसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करके इसको आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो चलिए अब नीचे हमारा ऑप्शन है डिलीट अकाउंट का, इसमें आपको क्लिक करना है। जैसे हमने क्लिक किया, अब यहाँ पे बोल रहा है कि confirm this is your account, यानी कि आपको बोल रहा है कंफर्म करने के लिए कि ये आपका ही अकाउंट है। तो आपको जो नाम है यहाँ पे, इसका पासवर्ड यहाँ पे एंटर कर दीजिए। तो चलिए मैं अपना पासवर्ड डाल लेता हूँ। जैसे हमने अपना पासवर्ड डाल दिया, उसके बाद नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन है, इसमें क्लिक कर लीजिएगा।
जैसे हमने कंटिन्यू में क्लिक किया, अब यहाँ पे एक बार और आपसे पूछ रहा है, यहाँ पे ए, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ लिखा हुआ है, यहाँ पे बोल रहा है कि 30 दिनों के अंदर अगर आप अकाउंट आपको ओपन नहीं करना है तो आपका अकाउंट डिलीट हो जाएगा, यानी कि 30 दिन तक आपको अपना अकाउंट को फिर से लॉगिन नहीं करना है। उसके बाद नीचे डिलीट अकाउंट का ऑप्शन में क्लिक कर दीजिए आएगा। तो जैसे कि यहाँ पे पेज देखते हैं, यहाँ पे पेज लॉग आउट हमारा हो गया और यहाँ पे लिख कर क्या आएगा कि your account is scheduled for permanently deletion में आपका अकाउंट चला गया है। 30 दिन के अंदर आपको इस अकाउंट में लॉगिन नहीं करना है। अगर आप लॉगिन कर देते हैं तो फिर से आपका जो फेसबुक है वो ओपन हो जाएगा अकाउंट। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।